मित्रों, रामेश्वर में जो शिवलिंग है वो प्रभु श्री राम के हाथ से स्थापित है। जब प्रभु श्री राम लंका जा रहे थे रावण से युद्ध करने के लिए, तो वहां की रमणीक जगह देखकर भगवान बोले कि यह जगह तो बहुत अच्छा है, इसकी महिमा का वर्णन नहीं किया जा सकता है। मैं यहाँ शिव जी की स्थापना करूंगा। मेरे हृदय में यह महान संकल्प है। श्री राम जी के वचन सुनकर सुग्रीव ने बहुत से दूत भेजे, जो सब श्रेष्ठ मुनियों को बुलाकर ले आए। शिवलिंग की स्थापना करके विधि पूर्वक उसका पूजन किया। फिर भगवान बोले कि शिव जी के समान मुझको दूसरा कोई प्रिय नहीं है। जो शिव से द्रोह रखता है और मेरा भक्त कहलाता है, वह मनुष्य स्वप्न में भी मुझे नहीं पा सकता। शंकर जी से विमुख होकर, यानी कि भगवान भोलेनाथ से विरोध करके जो मेरी भक्ति चाहता है, वह नरकगामी, मूर्ख और छोटे बुद्धि का है। शंकर प्रिय मम द्रोही, शिव द्रोही मम दास, अते नरक रही कलप भरी, अघोर नरक महु बास। जिनको शंकर जी प्रिय हैं, परंतु जो मेरे द्रोही है एवं जो शिव जी के द्रोही है और मेरे दास बनना चाहते हैं, वे मनुष्य कल्प भर घोर नरक में निवास करते हैं। अजय रामेश्वर दर्शन करी हही, जय सिया राम जय जय हनुमान। अत्ते तनु तजी मम लोक सिधरही, जय सिया राम जय जय हनुमान। जो गंगा जलुआनी चढ़ाई, असो सायुज्य मुक्ति नर पाई। जो मनुष्य मेरे द्वारा स्थापित रामेश्वर जी का दर्शन करेंगे, वे शरीर छोड़कर मेरे लोक को जाएँगे। और जो गंगा जल लाकर इन पर चढ़ाएगा, वह मनुष्य सायुज्य मुक्ति पाएगा, अर्थात मेरे साथ एक हो जाएगा। अहो या काम जो छल तजी से यही, अब गति मोरी ते शंकर दही। अब मम कृत सेतु जो दर्शन करही, जय सिया राम जय जय हनुमान। असो बिनु श्रम भव सागर तरही, जय सिया राम जय जय हनुमान। जो छल छोड़कर और निष्काम होकर श्री रामेश्वर जी का की सेवा करेंगे, उन्हें शंकर जी मेरी भक्ति देंगे। और जो मेरे बनाए हुए सेतु का दर्शन करेगा, वह बिना ही परिश्रम संसार रूपी समुद्र से तर जाएगा। राम बचन सबके जिए भाई, जय सिया राम जय जय हनुमान। मुनि बर निज निज आश्रम आए, जय सिया राम जय जय हनुमान। तो गिरिजा रघुपति कै हरीति, असंतत करहि प्रणत पर प्रीति। श्री राम जी के वचन सबके मन को अच्छे लगे। तदंतर वे श्रेष्ठ मुनि अपने अपने आश्रमों को लौट आए। शिव जी कहते हैं कि हे पार्वती, श्री रघुनाथ जी की यह रीति है कि वे शरणागत पर सदा प्रीति करते हैं। अब बांधा सेतु नील नल नागर, जय सिया राम जय जय हनुमान। राम कृपा जसु भय उजागर, जय सिया राम जय जय हनुमान। अबू रहिया नहीं बो रही जेई।
अभय उपल बोहित समतेई। चतुर नल और नील ने सेतु बांधा। श्री राम जी की कृपा से उनका यह उज्जवल यश सर्वत्र फैल गया। जो पत्थर आप डूबते हैं और दूसरे को डुबा देते हैं, वे ही जहाज़ के समान स्वयं तैरने वाले और दूसरों को पार ले जाने वाले हो गए। अब महिमा यह न जलधि कई बरनी, जय सिया राम जय जय हनुमान। अपाहन गुण न कपिन कई करनी, जय सिया राम जय जय हनुमान। यह न तो समुद्र की महिमा की वर्णन की गई है और न पत्थरों का गुण है और न बानरों ही, बानरों की ही कोई करामात है। तो क्या है कि श्री रघुबीर प्रतापते सिंधु तरे पाषाण, अते मति मंद जे राम तजी, अभजहि जाई प्रभुआन। श्री रघुबीर जी के प्रताप से पत्थर भी समुद्र पर तैर गए। ऐसे श्री राम जी को छोड़कर जो किसी दूसरे स्वामी को जाकर भजते हैं, वे निश्चय ही मंद बुद्धि हैं। तो बोलिए जय सिया राम, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय सिया राम, जय जय हनुमान। संकट कटे मिटे सब पीरा, जय सिया राम, जय जय हनुमान। जो सुमिरै हनुमत बल बीरा, जय सिया राम, जय जय हनुमान, जय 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 हनुमान गुसाई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। करहु कृपा गुरुदेव की नाई, जय सिया राम, जय जय हनुमान। दीन दयालु बिरदु संभारी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी, जय सिया राम, जय जय हनुमान। हरहु नाथ मम संकट भारी। जय सिया राम, जय जय हनुमान। एक घड़ी या दो घड़ी या दो में पुनियाद, अतुलसी संगत साधु की, हरे कोटि अपराध। सियावर रामचंद्र की जय, अयोध्या राम लला की जय, वृंदावन बिहारी लाल की जय, पवन सुत हनुमान की जय, बोलो भाई सब संतन की जय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो।